मैंने यहाँ आउटलाइन बना रखी है पहले से ही और मैं यहाँ फर्स्ट लेयर लग कर रहा हूँ, जैसा आप देख सकते हैं। अब हम सेकंड लेयर करेंगे। जैसा आप फ़ोटो में देख सकते हैं, जिस तरफ लाइटिंग एरिया है उसको हम छोड़ देंगे और जिधर डार्क एरिया है वहाँ हम डार्क करेंगे। आपको डार्क एरिया भी बहुत ही हल्के हाथों से ही, हल्के प्रेशर के साथ शेड करना है। आपको लाइटनिंग से डार्कनेस की तरफ जाना है, ना कि डार्कनेस से लाइटनिंग की तरफ आना है। ये बस यही बात आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि डार्क एरिया एरियाज़ को इरेज करना बहुत ही मुश्किल होता है। अगर एक बार आपने प्रेशर के साथ कोई भी प्रेशर के साथ पेंसिल शेड कर दिया तो उसे इरेज करना बहुत मुश्किल होगा। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपको सबसे पहले लाइट एरिया ही शेड करना है, जिस वजह से आपकी जो कोई कोई भी आप स्केच ड्रॉ कर रहे हैं, कोई भी आप drawing ड्रॉ बना कर रहे हैं, तो आपकी वो जो drawing है वो बहुत ही रियलिस्टिक बनेगी। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपको बहुत ही टाइम के साथ बहुत टाइम देना है और जिससे आपकी जो drawing है बहुत ही अच्छी बनेगी। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट कर लेता हूँ। अब मैं आँखों के ऊपर वाले एरियाज़ को शेड कर रहा हूँ, क्योंकि उस तरफ डार्क एरियाज़ है। जैसा आप रेफरेंस फ़ोटो में देख सकते हैं, आँखों के ऊपर वाले जो डार्क एरिया हैं मैं उनको बहुत ही डार्क प्रेशर के साथ शेड कर रहा हूँ। आपको जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि इसमें आपसे अगर एक बार गलती होगी तो आप इरेज़ नहीं कर सकते, क्योंकि डार्क एरियाज़ को इरेज़ करना काफ़ी मुश्किल होता है। अगर आप इरेज़ करेंगे तो उसमें फिर भी कुछ डार्कनेस उसमें फिर भी रह जाएगी, तो इसलिए आपको बहुत ही हल्के हल्के हाथों से शेड करना है। तो मैं शेड कर लेता हूँ इसे।
मैं फिर उन डार्क एरियाज़ को ऑब्ज़र्व करके फिर से थर्ड लेयर कर रहा हूँ इस पर। जहाँ जहाँ पर डार्क एरियाज़ हैं, मैं उनको फिर से शेडिंग कर रहा हूँ इसके ऊपर। अब मैं आँख का मिडल पार्ट बना रहा हूँ, जिसमें जो मिडल पार्ट है, उसमें ज़्यादातर डार्क एरियाज़ आपको देखने को मिलेंगे, जैसे आप रेफरेंस फ़ोटो में देख सकते हैं, मैं वहाँ डार्क एरियाज़ कर रहा हूँ और जहाँ लाइट एरिया है, जिस तरफ़ से शाइन आ रही है तो मैं उस तरफ़ हल्की, बिल्कुल कम प्रेशर के साथ बिल्कुल शेड कर रहा हूँ। आपकी फ़ोटो तभी रियलिस्टिक बनेगी जब आप अपनी फ़ोटो में लाइटनिंग और शेडो का बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगे। जैसे आप देख सकते हैं जो मिडल पार्ट है, उसमें ऊपर वाले एरिया में ज़्यादा डार्कनेस है और नीचे लाइटनिंग है तो उस हिसाब से मैं इसमें लाइटनिंग और शेडो का ध्यान रखते हुए इसको शेडिंग कर रहा हूँ। और ऊपर वाला एरिया जो है बहुत ही डार्क है, जैसे आप देख सकते मैं जल्दी से डार्क एरियाज़ को कंप्लीट कर लेता हूँ, जहाँ जहाँ डार्क एरियाज़ हैं, उनमें जल्दी जल्दी शेडिंग कर लेता हूँ।
अब मैं आँखों के वाइट वाले एरिया को जो शेड कर रहा हूँ, क्योंकि आँखों का जो वाइट एरिया होता है वो बिल्कुल वाइट नहीं होता, इसमें थोड़ी बहुत शेडिंग होती है। जो इस तरफ का एरिया है उसको इसमें वाइटनेस इसलिए क्योंकि इस तरफ शाइन आ रही है और इस तरफ डार्कनेस क्योंकि इस तरफ शेडो है, तो इसलिए उस हिसाब से मैं इसमें इसे शेडिंग कर रहा हूँ। आपको अपनी, आपको भी बस फ़ोटो को ऑब्ज़र्व करना है कि किस तरफ लाइटनेस है, किस तरफ डार्कनेस है, बस ये ऑब्ज़र्व करेंगे तो आपकी फ़ोटो बिल्कुल एक्यूरेट बनेगी। आईब्रो के लिए मैं हेयर की डायरेक्शन में सिर्फ स्ट्रोक्स लगाऊंगा। आप देख सकते हैं कि हाँ, जो आईब्रो है वो बहुत ही डार्क है, तो उसके लिए मैं बहुत ही प्रेशर के साथ, जो प्रेशर है पेंसिल को बहुत ही दबाकर मैं इसको डार्क बनाने के लिए आईब्रोज पर कर रहा हूँ। जो हेयर डायरेक्शन है उसी में, उसी के देख के देख आपको सिर्फ हेयर के स्ट्रोक्स लगाने हैं, जैसे आप फ़ोटो में देख सकते हैं। अब मैं ब्लेंडिंग करूँगा। मेरे पास ये छोटा ब्रश है तो मैं इससे ब्लेंडिंग करूँगा। अगर आपके पास कॉटन बट है तो आप उससे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लेंडिंग करने का सिर्फ एक यही रीज़न होता है कि जितनी भी हम लेयर करते हैं उसको आपस में मर्ज कर सकें। वैसे ब्लेंडिंग करना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है फ़ोटो में, क्योंकि बस आपकी वो आपको सिर्फ अपनी शेडिंग पे जो है फोकस ज़्यादा करना है। ब्लेंडिंग ज़्यादा इतनी इम्पोर्टेंट नहीं होती, क्योंकि ब्लेंडिंग से कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता फ़ोटोज़ में। जो भी आप स्केच ड्रॉ करते हो, सिर्फ ब्लेंडिंग का सिर्फ लास्ट सिर्फ यही मकसद होता है कि हमने जितनी भी लेयर करी है तो उसको बस आपस में मर्ज कर सकें।
eyes को बनाने को, बनाने में मुझको लगभग डेढ़ से दो घंटा लग गया, जिससे आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह की बनी है। हमारी ब्लेंडिंग पूरी हो चुकी है और eyes कंप्लीट हो चुकी है।